प्रमुख अकादमी, प्रमुख अकादमी, प्रमुख अकादमी की हम चर्चा करते हैं तो देखिएगा, आप भी बताने का वापस प्रयास करिएगा। देखिएगा, सबसे पहली बात तो आपके सामने है राजस्थान साहित्य अकादमी। Direct one liner question आता है आपके सामने कि राजस्थान साहित्य जो अकादमी है इसकी स्थापना कब हुई? तो याद रखिएगा राजस्थान जो साहित्य अकादमी है इसकी स्थापना है आपके 1958, और कहां? तो याद रखिएगा उदयपुर के अंदर। बस एक और बात याद रखिएगा कि इससे जो पत्रिका निकाली जाती है वह है मधुमती। राजस्थान साहित्य अकादमी जिसकी स्थापना हुई है आपके सामने 1958 के अंदर। और याद रखिएगा एक मासिक पत्रिका निकाली जाती है जिसका नाम क्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा मधुमती। कौन सी है? मधुमती, इंपॉर्टेंट, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। चलिए दूसरी जो अकादमी है वो है आपके सामने, ये तो हो गई राजस्थान साहित्य अकादमी, और अगली है आपके राजस्थान, राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी, ये इंपॉर्टेंट है। और भी राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी, और राजस्थान जो हिंदी ग्रंथ अकादमी है इसकी स्थापना है आप याद रखिएगा 1969 जयपुर, 1969 जयपुर याद रखिएगा, ठीक है। राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी याद रखिएगा, ठीक है। अगली है आपके सामने देखिएगा राजस्थान संस्कृत, ये तो कौन सी है? हिंदी ग्रंथ अकादमी, ये है आपके संस्कृति अकादमी, राजस्थान संस्कृत अकादमी याद रखिएगा 1980 के अंदर स्थापना है, जयपुर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। और एक पत्रिका जो निकाली जाती है ना, पत्रिका, ये भी एक बार पूछी गई है तो थोड़ा सा याद रखिएगा, स्वर मंगला पत्रिका जो पूछी गई है वो कौन सी है, याद रखिएगा स्वर मंगला, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा गया, याद रखिएगा, ठीक है। अगला देखिए नंबर फोर है आपके सामने इधर ही, राजस्थान सिंधी। ये हिंदी, ये संस्कृत और इस बार है आपके, याद रखिएगा, राजस्थान सिंधी अकादमी। ठीक है, राजस्थान सिंधी अकादमी। और ये है आपके 1979 जयपुर। और इसकी भी एक पत्रिका जरूर याद रखिएगा, रिहान। पत्रिका कौन सी है याद रखना है आपको, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, रिहान। ये भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ठीक है, हाँ। नंबर पांच जो आपके सामने है वो है राजस्थान राजस्थान उर्दू अकादमी। देखिए लैंग्वेज के आधार पर आपके सामने आ रही है, तो वो देखिए हिंदी ग्रंथ अकादमी दे देगा ऑप्शन, संस्कृत अकादमी दे देगा ऑप्शन, और वो आपको दे देगा सिंधी अकादमी, और यहां पर दे देगा वो आपको साहित्य अकादमी। इस प्रकार से याद रखना है। ठीक है, अब यहां पर है आपके राजस्थान उर्दू अकादमी, तो याद रखना है 1979 जयपुर, और यहां पर एक पत्रिका आपको याद रखनी है, और वो जो पत्रिका है वो है आपके नकलिस्तान। पत्रिका कौन सी है तो याद रखिएगा नकलिस्तान। ठीक है, अब देखिए यहां पत्रिकाओं से भी क्वेश्चन बनते हैं। देखिए एक तरफ आपके सामने चार अकादमी दे देगा, जैसे उर्दू अकादमी सामने दे देगा नकलिस्तान, इधर आपके राजस्थान सिंधी अकादमी सामने दे देगा पत्रिका कौन सी, रिहान, इस प्रकार से। और उसके बाद में आपके सामने यहां पर संस्कृत अकादमी और सामने दे देगा स्वरमंगला, और इधर देखिए राजस्थान साहित्य अकादमी और पत्रिका का नाम क्या है, मधुमती। तो इस प्रकार से भी क्वेश्चन आपको एग्जामिनर पूछता है, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, जैसे देखिएगा नंबर छह है आपके सामने राजस्थान ब्रज भाषा अकादमी। अब ये जो राजस्थान ब्रज भाषा अकादमी है ये है आपके सामने 1986 जयपुर। तो प्रमुख रूप से यहां से जो क्वेश्चन बनेगा वो दो तरीके से बनता है। एक तो आपके एक तरफ अकादमी दे देगा और सामने दे देगा स्थापना वर्ष और कहेगा निम्न में से मिलान कीजिए, या फिर असुमेलित है, या फिर आपके सामने ये अकादमी और सामने दे देगा आपको इन्हीं से रिलेटेड आपके पत्रिका और कहेगा मिलान करो। ठीक है, इस प्रकार से याद रखिएगा। ठीक है, जैसे आपके सामने नंबर सात है आपके राजस्थान पंजाबी अकादमी।
अब इसका ध्यान रखना है कैसे, देखिए राजस्थान ब्रज भाषा अकादमी जयपुर, राजस्थान उर्दू अकादमी जयपुर, इसके अलावा राजस्थान सिंधी अकादमी जयपुर, राजस्थान संस्कृत अकादमी आपके जयपुर, राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी जयपुर। जबकि याद रखना है कि राजस्थान पंजाबी जो अकादमी है ये 2006 और कहां पर, याद रखिएगा श्री गंगानगर। ये कहां पर है, याद रखिएगा श्री गंगानगर। अब ये अलग है तो ये भी आपको पूछा जा सकता है, क्योंकि बाकी सब के सब जैसे साहित्य अकादमी उदयपुर है, बाकी हिंदी ग्रंथ, संस्कृत अकादमी, सिंधी अकादमी, उर्दू अकादमी, ब्रज भाषा अकादमी, ये सब जयपुर है। लेकिन याद रखना है कि पंजाबी जो अकादमी है ये कहां पर है, तो आप कहेंगे गंगानगर। कहां पर है, तो गंगानगर आपको याद रखना है, ठीक है, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एक और याद रखनी है आपको, वो है आपके अरबी फारसी, अरबी फारसी शोध संस्थान, याद रखिएगा 1978 टोंक। तो ये है आपके राजस्थान के अंदर प्रसिद्ध अकादमी, जहां से आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। एक तरफ आपको अकादमी दे देगा और सामने स्थापना वर्ष, एक तरफ आपको अकादमी दे देगा, सामने दे देगा जिले का नाम, भाई जयपुर, उदयपुर, टोंक, इस प्रकार से, और या फिर एक तरफ अकादमी और एक तरफ इनसे निकलने वाली पत्रिका, बस ये आपको याद रखना। तो यहां पर आपको याद रखना है अरबी फारसी शोध संस्थान, यहाँ पर आपके सामने है राजस्थान पंजाबी अकादमी, यहाँ पर है आपके सामने राजस्थानी ब्रज भाषा अकादमी, यहाँ पर है राजस्थान उर्दू अकादमी, यहाँ पर है सिंधी, संस्कृत, हिंदी और साहित्य। अब आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आपके एग्जाम के लिए यहाँ से बहुत ज़्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, स्टार लगा लीजिएगा 100%। अकादमी से क्वेश्चन आएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। राजस्थान साहित्य अकादमी उन्नीस सौ अट्ठावन, उदयपुर, पत्रिका है मधुमती। राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी 1969 जयपुर। राजस्थान संस्कृत अकादमी 1980 जयपुर, पत्रिका है स्वर मंगला, ये याद रखना आपको। राजस्थान सिंधी अकादमी 1979 जयपुर, पत्रिका है रिहान। राजस्थान उर्दू अकादमी 1979 जयपुर, पत्रिका है नकलिस्तान। राजस्थान ब्रज भाषा अकादमी 1986 जयपुर। राजस्थान पंजाबी अकादमी 2006 गंगानगर। अरबी फारसी शोध संस्थान 1978 टोंक। तो यहां से आपके लिए कोई ना कोई फैक्ट एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है।
तो इनको जरूर याद रखिएगा, ठीक है। तो ये तो है आपके प्रमुख अकादमीज। अगले किसी और बिंदु के अंदर हम संपूर्ण जो संस्था है, जो केंद्र है, उनके बारे में भी चर्चा करेंगे, ठीक है। चलिए बताइए, क्लियर है? स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो ले लीजिए, ठीक है, क्लियर है?